प्यारे दोस्तों, हमने कल स्टार्ट की थी क्लास को शुरुआत से और डे वन में पहला पढ़ाया था। स्पेशल आपको यहाँ पर टेक्निकल की Electrician की क्लास चल रही है। सब लोग Electrician से हो, उम्मीद है मुझे ऐसा, ठीक है। ऑनलाइन मोड पे भी यहाँ से ही लाइव प्रसारण जारी है। हम बात कर रहे हैं आज यहाँ पर भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर की Electrician की दूसरे नंबर की डे दूसरी क्लास जो आपकी बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट होगी, बिल्कुल बेसिक से और टेक्निकल अब ट्रिक्स के साथ, टेक्निकल अब ट्रिक्स के साथ, ठीक है। आइए दोस्तों देखते हैं ये जो क्लास है आपको लाइव देखने को मिलेगी। हम्म और जैसे आप लाइव नहीं लेते हो तो ये रिकॉर्ड में आपको देखने को मिल जाएगी। तो प्यारे मित्रों, हम चलते हैं बिल्कुल एक एक चीज को कंसेप्ट के साथ। आइए देखेंगे सबसे पहले कि जिस प्रकार से ये क्लास हमारी है बैक टू बैक, इसकी जो है आपको एक एक चीज को क्लैरिफाई कर देता हूँ। आओ दोस्तों लीजिएगा, चलिए हम चलते हैं आगे। और ये रहा हमारा आज का सेशन। हम पढ़ रहे हैं इसमें स्पेशल टेक्निकल, क्या पढ़ रहे हैं देखिएगा, स्पेशल टेक्निकल क्लास है। किसकी है? अब टेक्निकल जो क्लास है, हाँ सब बोल दो ना क्योंकि अभी क्लास स्टार्ट ही है। हाँ हाँ टेक्निकल क्लास, ठीक है। टेक्निकल में अगर बात करते हैं तो यहाँ पर Electrician की स्पेशल है, और Electrician की अगर बात करते हैं तो क्या है, इस बात को ध्यान रखिएगा। इसके बाद में हम बात करते हैं कंप्लीटली जो है आपके यहाँ पर, और इसमें पढ़ा रहा हूँ आपको शुरुआत से। तो हमारी जो क्लास है ये Electrician की, ये डे कौन सा आज, ये क्लास नंबर कौन सी है, तो डे हमारा है सेकंड, कौन सा दिन है, दूसरा दिन, सही है ना। हाँ, तो हम इसी कल मैंने बात की थी, आ, आपको जो स्टार्ट किया था बिल्कुल कहाँ से किया था, कहाँ से किया था, बेसिक से। कहाँ से, बेसिक से कहाँ तक, वेरी वेरी हाई लेवल तक। तो हाई लेवल तक क्यों ले जाता हूँ, क्योंकि पेपर का स्टैंडर्ड तो देखना पड़ता, हमें प्रत्येक चीज़ को हमें देखना पड़ता, तो ये चीज़ हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट सी होती है। ओके, है ना। आप कल, कल जो है, आप शाम को जो है चार बजे आए थे, सब लोग आए थे कि नहीं, है ना। पेपर देने के लिए आपको आना है, ठीक है। कितने बजे आना, चार बजे नहीं आना होता, लेट आ जाओ। कितने बजे आ जाओ, छः बजे आ जाओगे शाम को, छः बजे पेपर देने जरूर आओ, क्योंकि पेपर नहीं दोगे तो पता ही नहीं चलेगा आपको। कम से कम पेपर देने का पैटर्न तो देखो, इसका कोई चार्ज नहीं है, निःशुल्क आपके क्या है। हाँ, यहीं लैब में, कंप्यूटर लैब पे बेटा पेपर देना आपको आना, ठीक है। छः बजे आ जाओ, छः तो ठीक है, चार बजे थोड़ा डिफिकल्ट होता है, छः बजे तो ठीक है। आपने दिया था कल पेपर?
कल आए थे मैम आई।
मैम नहीं आई तो कोई बात नहीं, आपको यहीं पर रहती है मैडम, नहीं रहती कोई भी रहता उनसे बोलो पेपर दिलाए, कंप्यूटर लैब में दिलाएंगे या जो भी रहता, ठीक है। आप चिंता मत कीजिएगा, ये क्योंकि ऑफलाइन वालों को स्पेशल सुविधा है कंप्यूटर लैब पर पेपर देने की, जो हिंदुस्तान में कहीं पर भी नहीं, सिर्फ यहाँ। ओके ओके, आपको बता देना चाहता हूँ। आइए दोस्तों आगे बात करते हैं। हम्म। तो इसमें देखिए बेसिक से हमने लिया है, और बेसिक से कहाँ पर लिया, वेरी हाई तक। अब इसमें जो पढ़ा है डे टू में जो है आपको हमारे क्लास स्टार्ट करते हैं। कल मैंने पढ़ाया था आवेश में प्रवाह की दर क्या बोला थी, विद्युत धारा। आवेश में प्रवाह की दर विद्युत धारा, उसमें बताया था चालक क्या है, कुचालक क्या है और अर्धचालक क्या है। चालक क्या, कुचालक क्या और अर्धचालक क्या, इन तीनों के बारे में हमने विस्तार से एक एक करके बातचीत की थी। आपको ये भी बताया था कि इस प्रकार से कहाँ का और कैसे कर।
मित्रों, हम चालक कुचालक के बाद में हमें जो है एक तार मिल गया, हम धारा बहा सकते हैं। तो धारा बहाने के लिए हमें पहले चाहिए क्या, आवेश में प्रवाह की दर, इलेक्ट्रॉन के बहने की दर। क्या इसका मतलब तो अपन को क्या पढ़ना पड़ेगा, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन पढ़ना पड़ेगा। क्या पढ़ना पड़ेगा, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। उससे भी पहले हमें पढ़ना पड़ेगा अणु परमाणु। क्या पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि अणु परमाणु, ठीक है। तो सबसे पहले पढ़ेंगे हम यहाँ पर Electrician में एटम। क्या पढ़ेंगे, ये डे, डे, डे कौन सा है हमारा, डे सेकंड। तो क्लास दूसरे नंबर की है, हम इसमें बात पढ़ रहे हैं, तो ठीक है लीजिएगा, है ना। तो लिखिएगा सबसे पहले जब चालक कुचालक अर्धचालक हमारा हुआ तो इसके बाद में हम सबसे पहले लेते हैं एटम या अणु। अणु को बोलते हैं मॉलिक्यूल, मॉलिक्यूल, मॉलिक्यूल मतलब होता अणु। ये अणु जो होता ना प्रकृति का सबसे सूक्ष्मतम कण है, लेकिन संभावना परेशानी इसकी क्या है कि ये जो है स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है। प्रकृति का स्वतंत्र अवस्था में पाए जाने वाला सबसे छोटा कण। तो यहाँ इसकी जो परिभाषा बनेगी वो यही बनेगी। क्या बनेगी परिभाषा, डेफिनेशन लिखेगा, प्रकृति का, प्रकृति का स्वतंत्र अवस्था में, पहले समझ लो, स्वतंत्र अवस्था में, किस अवस्था में, स्वतंत्र अवस्था में में पाया जाने वाला, जाने वाला सबसे छोटा कण, ठीक है। क्या कहलाता है, अणु। क्या कहलाता है, अणु। तो अणु की डेफिनेशन हमारे सामने समझ में आई कि नहीं? तो ये तो अणु था, लेकिन अणु के बाद में आता एक और दूसरा जो है परमाणु। क्या था, इसको बोलते हैं एटम। क्या बोलते हैं बेटा, एटम। तो इसको बोलते हैं परम प्लस अणु परमाणु। क्या है, हाँ ओके। इस परमाणु के अगर संधि विच्छेद हम कर देते हैं, क्या कर देते हैं, विस्तार करते हैं। क्या करते हैं, विस्तार। चलिए, तो यहाँ पर इससे जो है इसमें हम बात करते हैं तो पहला पॉइंट जो बनता है वो विस्तार से बनता है, है ना। देखिएगा विस्तार जो बनता है इसका क्या होता है, परम प्लस अणु। क्या बनेगा, परम प्लस अणु। परम का मतलब होता है सूक्ष्म। क्या होता है, क्या होता है, सूक्ष्म। इसका मतलब होता है सूक्ष्म। क्या होता है, सूक्ष्म। सूक्ष्म मतलब, सूक्ष्म का मतलब क्या होता है यहाँ, सबसे छोटा, सूक्ष्म, है ना। और अणु का मतलब तो अणु होगा, तो पर अणु, सूक्ष्म अणु मतलब प्रकृति का सबसे सूक्ष्म। अब प्रकृति का सबसे सूक्ष्म लेकिन स्वतंत्र अवस्था में नहीं पाया जाता, तो इसकी परिभाषा यहाँ से बन जाएगी। कहाँ से बनेगी, आओ बच्चों तुम्हें दिखाता हूँ। इसकी परिभाषा यहाँ से बन जाएगी, देखिएगा। हम्म हम्म प्रकृति परिभाषा क्या बना रहा हूं मैं, परि हम्म तो परिभाषा कैसे बनेगी, लिखिएगा प्रकृति में स्वतंत्र अवस्था में नहीं पाया जाने वाला सबसे छोटा कण क्या आएगा, प्रकृति में, प्रकृति में स्वतंत्र, स्वतंत्र अवस्था में, अवस्था में नहीं पाया जाने वाला, नहीं पाया जाने वाला सबसे छोटा कण,
सर ये सबसे छोटा तो होगा सबसे छोटा तो अणु अणुओं से परमाणु बनता है।
सूक्ष्म कण। ठीक है, चलो बताता हूं इसको स्पष्टीकरण। आपका क्वेश्चन जो आया इसमें एक शब्द मैंने हाईलाइट किया, ये क्या है, प्रकृति में स्वतंत्र अवस्था में। यहाँ शब्द क्या लिखा हुआ, ध्यान से देखना बात को। यहाँ एक शब्द है स्वतंत्र अवस्था में, किसमें, और यहाँ पर स्वतंत्र अवस्था में नहीं शब्द ऐड है। क्या है ये चीज आपको देखना, थोड़ा सा गौर से गौर नहीं फरमाया क्या, आपको गौर भी फरमाना, मैंने शब्द लिखे हैं लेकिन शब्दों के पीछे हाईलाइट बिंदु कर दिया, नहीं क्या कर दिया, इस नहीं को हटा दूंगा तो फिर ये हो गया। ठीक है, तो आपको सिंपल रूप से अगर कभी भी पूछा जाए कि सूक्ष्म कण कौन सा, तो यही है, कौन सा, परमाणु, परम प्लस अणु। देखो इसका विच्छेद किया ना मैंने, परम प्लस मतलब सबसे सूक्ष्म कौन सा, ये, लेकिन इसकी समस्या है कि स्वतंत्र अवस्था में नहीं, और ये स्वतंत्र अवस्था में पाया जाता है। ओके, दोनों में अंतर है, ध्यान रखना, कंफ्यूजन मत होना। जब पूछा जाए स्वतंत्र अवस्था का तो ये, ये सॉरी ये, और स्वतंत्र अवस्था में नहीं पाया जाता ये, और सिंपल सा पूछा जाए सबसे सूक्ष्म कौन सा, तो ये कौन सा, कौन सा बताओ बेटे? हाँ ये वही ना बात।
सर अणुओं से परमाणु बनता है ना।
आप देखिएगा क्या होता है, अणुओं से परमाणु नहीं बना, परमाणुओं के सघन केंद्रीय भाग से नाभिक बनती है, और नाभिक में जो होता, ठीक है, क्या होता, परमाणुओं का सघन केंद्र से, अणुओं से नहीं बनते हैं। आपने गलत डेफिनेशन ले रखी, ठीक है ना, वो आप क्लियर कीजिएगा पहले तो, ठीक है, ओके। हाँ मैं आगे और विस्तार से करता हूँ इसको अभी सुनो, नाभिक के इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन न्यूट्रॉन आएंगे ना तब आपको और तोड़ के बताऊंगा इसको, ठीक है, इन्हीं चीजों को अभी तो पिक्चर बाकी है। अब बात आती है परमाणु की, तो परमाणु का जो है एक सिद्धांत है, क्या है, लेकिन उससे पहले है ना परमाणु संख्या क्या होती है, एटॉमिक नंबर क्या होता है, द्रव्यमान संख्या क्या होती है, इनके बारे में दो संख्याएं आपसे पूछी जाती है और दोनों संख्याओं के बारे में हम विस्तार से आप बैक टू बैक बात कर रहे हैं, जो कि हमें देखना है। आइए दोस्तों देखते हैं। जी हाँ, okay, good morning everybody, okay हाँ लीजिएगा, तो लिखिएगा परमाणु संख्या क्या लिखेंगे, इसको बोलते हैं एटॉमिक नंबर। समझना बात को, क्या बोलते हैं बेटा, क्या बोलते हैं? Atomic number. एटॉमिक नंबर का मतलब होता है परमाणु संख्या। क्या होता है? परमाणु संख्या। अब आपको गुरुजी ये क्या है, ये भी कुछ तो है। तो परमाणु संख्या का हम अगर जिक्र करते हैं तो वो होती क्या है, इस पर परिचर्चा हम लोग कर लेते हैं। आओ दोस्तों देखते हैं, आइए दोस्तों देखते हैं परमाणु संख्या हम लोग किसे कहते हैं, ठीक है, है ना। देखिए परमाणु, पहला शब्द क्या है? प, प पहला शब्द क्या है इसमें? अगर मैं इससे कोई शब्द ले लेता हूं तो प ले लूं, उठा लूं प, तो इसका मतलब इसकी परिभाषा यही बन जाएगी, इसी से इसकी क्या बन जाएगी? परिभाषा। अब आपको गुरुजी क्या वो कैसे, तो परमाणु क्यों? क्योंकि यहाँ पर इसकी परिभाषा इसी से बन जाएगी। मतलब क्या होता है कि नाभिक में जो प्रोटॉन है, क्या है? प्रोटॉन है, उस प्रोटॉनों की संख्या को क्या कहते हैं? परमाणु संख्या। तो प्रोटॉनों की संख्या को किसको, सुनना बात को ध्यान से देखना, मजा आएगा। किसको? प्रोटॉनों की संख्या को, किसको? प्रोटॉनों की। देखो प और प, प और प, प्रोटॉनों की संख्या को किसको? संख्या को क्या कहते हैं? परमाणु क्रमांक कहते हैं। इसको क्रमांक भी बोलते हैं संख्या को। क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? हाँ, अरे वाह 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 वाह, बहुत ही बढ़िया, शानदार। ठीक है, आई बात समझ में? अरे आई कि नहीं? हाँ, ये होना चाहिए जोश जुनून, तो इस प्रकार से, ठीक है। तो प्यारे मित्रों ये बात, क्योंकि देखो क्लियर हो, कंफ्यूजन ना बाबा ना, ठीक है। तो परमाणु संख्या आपको यहाँ पर क्लियर होगी। अब प तो ट्रिक्स बताई थी मैंने, जो मिटा दी, ठीक है, समझ गया आप। प तो क्या थी ट्रिक्स, क्योंकि लिखा हुआ भी साफ साफ रहेगा तो आपको लिखने में मन भी बढ़िया लगेगा। और यूं कचरा पट्टी घास काटते, घास काटना जानते हो ना, कभी यहाँ से कभी यहाँ से कभी यहाँ से, तो पता ही नहीं चलेगा। इसका मतलब सिस्टमेटिक, सिस्टमेटिक एक एक चीज को ऐसे फॉलो किया जाए कि जिसमें आपका सारे कंसेप्ट, सारे कंसेप्ट क्लियर हो, ये बात है। चलिए आइए दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट। परमाणु संख्या के बाद में आता है मास नंबर। क्या आता है? Mass number. मास नंबर का मतलब क्या होता है? हाँ, द्रव्यमान। द्रव्यमान को एक और नाम बोलते हैं, पता आपको? द्रव्यमान का एक और नाम है यहाँ सहति। क्या है? सहति। और नंबर को बोलते हैं संख्या, या फिर इसको बोलते हैं क्रमांक। क्या बोलते हैं? क्रमांक। वेरी गुड, क्या बात है, आप बढ़िया बढ़िया आंसर देते हो यार, मानना पड़ेगा, ठीक है, बात तो आपकी मानना ही पड़ेगा। चलो देखिएगा, कोई भी चीज समझ में नहीं आए तो एक बार नहीं दस बार पूछिएगा। कितनी बार? क्योंकि स्वतंत्रता हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है, इसे मैं लेकर के रहूंगा, तो पूछना भी आपका अधिकार रखो, इसको आप लेकर।
मेरे पीरियड में नहीं, सभी पीरियड में पूछ सकते हो, स्वतंत्र प्रभार है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, कोई टीचर किसी से कम नहीं है, क्योंकि एक शेर है तो दूसरा सवा शेर है यहाँ, क्योंकि कोचिंग टीचर के दम पर चलती है और मैं टीचर के साथ कतई समझौता नहीं करता हूँ। राजस्थान की नहीं, हिंदुस्तान की सबसे महंगी कोचिंग है लोको पायलट, आपको और बता दूं, ठीक है। राजस्थान की नहीं, हिंदुस्तान की सबसे महंगी कोचिंग है, चाहे ऑनलाइन मोड हो या ऑफलाइन मोड हो, सबसे ज़्यादा फीस पेमेंट ऑनलाइन में या ऑफलाइन में महंगी कोचिंग। इसलिए जब कोई चीज़ महंगी होगी तो क्वालिटी स्वाभाविक प्रक्रिया है, समझो। कपड़ा जो है दो सौ रुपये में भी शर्ट मिलती है और दो हज़ार में भी शर्ट मिलती है, कुछ तो अंतर होता होगा यार, ऐसा थोड़ी है, ऐसा थोड़ी है। दो हज़ार देने वाला कोई बेवकूफ़ नहीं है, ठीक है। आपको यहाँ दो हज़ार रुपये में भी पढ़ा देते हैं लोग, पंद्रह हज़ार क्यों देते हैं हमें, कोई तो वजह होगी, ऐसा नहीं है भाई, अंतर तो रहता है, आप मानो या मत मानो। देखिएगा जितना गुड़ डालते हैं उतना मीठा होना लाजमी है, एक स्वाभाविक प्रक्रिया है, जितना गुड़ डालते हैं उतना मीठा होगा, सही बात है, तो वो तो होना ही है, तुम नहीं कहोगे तब भी होगा, क्योंकि ज्यादा डाला तो ज्यादा और कम डाला तो होना, ठीक है। रिजल्ट भी उसी प्रकार से आउटपुट में आता आता ना, ज्यादा डालते स्वाद बढ़ गया बढ़ गया, इससे से ज्यादा जो आपने पैसे डाले आज तो नौकरी लगना तय है, बाकी फिर पैसे बचा कर अगली बार दो साल तीन साल चार साल और पढ़ते रहो, अटकते रहो भटकते रहो, क्या होना यही है, आंसर ये आता। जब हम कह रहे आज पढ़ लो पढ़ लो पढ़ लो, और कल जो तुम इधर उधर बढ़ गए कुछ चंद लालच के चक्कर में, रूम का वही लगना, किराया भाड़ा वही लगना ना, हॉस्टल का वही लगना, पीजी का वही लगना, जहां पर भी तुम जैसे भी रहते हो सबका किराया भाड़ा वही लगना, लगना कि नहीं लगना, खाना पीना पढ़ना ओढ़ना भी वही होना, होना कि नहीं होना, होना कि नहीं होना। सिर्फ क्या हजार दो हजार पाँच हजार रुपये बचा लोगे औरों की अपेक्षा, भाई पैसा तो वो भी लेंगे या हम भी लेंगे, ठीक है, हम थोड़ा सा ज़्यादा लेते हैं वो थोड़ा सा कम लेते हैं, अब वो है कि वही पैसे बचेंगे, उसके अलावा तो और कोई नहीं बचने वाला, बाकी तो सब बराबर ही लगना, खाने पीने का रहने का ऊपर, सही बात है, हाँ यही है ना, तो अंतर यही है और कोई भी ज़्यादा खर्च ये नहीं, ठीक है। तो जो चीज़ आपको यहाँ पर बता रहा हूँ वो है यहाँ पर मास नंबर, द्रव्यमान संख्या, क्रमांक, यहाँ पर आपको मैंने बताई। अब मास नंबर की सीधी सीधी परिभाषा देखिएगा, नाभिक में क्या पाए जाते हैं, नाभिक में क्या पाए जाते हैं, प्रोटॉन और प्रोटॉन और आ, तो देखिए नाभिक में जो पाए जाते हैं वो पाए जाते हैं प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। क्या पाए जाते हैं, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। अब जब प्रोटॉन और न्यूट्रॉन जब पाए जाते हैं तो इसका मतलब क्या हुआ, तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉनों की संख्या किसकी, प्रोटॉन, ध्यान रखना, प्रोटॉन प्लस प्लस न्यूट्रॉन की संख्या का का योग। क्यों भाइयों, योग ही तो है ये। इसका मतलब क्या होता है, प्लस का मतलब योग, क्या होता है, तो दोनों की संख्या का जो भी योग है, ये दस है मान लीजिए, ये बीस है, तो ये लो हो गया कितना, क्या हुआ ये, क्या हुआ ये द्रव्यमान संख्या, क्या हुआ ये द्रव्यमान संख्या। बता दोगे इसे, अरे बताओगे कि नहीं? हाँ बात तो को समझते जाना। देखो मैं बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट किया हूँ, डे टू में आपको यहाँ से उठाया हूँ। डे वन में मैंने चालक कुचालक अर्धचालक एक दिन में ही कंसेप्ट पूरा क्लियर कर दिया था, दूसरे दिन की झंझट ही नहीं रखी, जबकि चालक कुचालक को आठ दिन तो पंद्रह दिन तक पढ़ सकते हो आप, समझ रहे हो, पंद्रह दिन तक भी पढ़ सकते हो। ITI में तो एक एक महीने तक चालक कुचालक चलता रहता, लेकिन यहाँ सिर्फ एक दिन में, वो भी एक घंटे में पूरी जीवनी परोसो, लो भाई जिमो जिमो। खाना हमने बना रखा, पकवान हमने बना रखा, बढ़िया साफ सुथरा सुलझा हुआ, क्योंकि वो तो हम बढ़िया हलवाई है एक नंबर। सिर्फ आपको तो उस प-, खा-, खाने का स्वाद लेना, क्या लेना, स्वाद लेना, और स्वाद मन से लेना, तन से लेना और धन से लेना। तीन चीजें होती है, तन मन और धन। धन कोचिंग में देते हो, देते हो ना देते हो, इसको हॉस्टल वाले को देते हो, रूम वाले को देते हो, पीजी को देते हो, है ना। और मन से आप बैठ कर पढ़ते हो ना, पढ़ते हो आठ आठ दस दस घंटे पढ़ते हो ना, चार चार पाँच पाँच घंटे पढ़ते हो ना, तो ये क्या मन है। तो इसलिए तीन चीज चलती है सफलता के लिए, तन लगे, मन लगे और धन लगे तो सफलता सुनिश्चित है। ओके, हाँ बात समझ रहे हैं, तो यही चीजें। चलिए हम बातचीत करते हैं आगे। हम्म। देखिए दोस्तों, हम्म, क्योंकि हमारे यहाँ हाड़ौती में एक कहावत है, शायद तुम्हारे भी हो, कि महंगो रोवे बार बार और सस्तो रोवे एक बार। अब कतरी बार रोनी था था को पर नहीं समझे, महंगो रोवे एक बार, सस्तो रोवे बार बार।
एक बार।
ये बात इतना बिल्कुल गांठ बांध लो, गांठ बांध लो, पक्की बात है कच्ची। महंगा है वो बार बार आपको नहीं खरीदना, एक बार खरीद लिया, दो साल पांच साल, रेड चिप के जूते खरीद के देख लो, पांच साल भी तोड़ना चाहो ना टूटेंगे, और वही दो दो सौ रुपये का आप खरीदो उससे ज्यादा दे दोगे। दिमाग की साइकोलॉजी है ना, समझ रहे बात को, ये फर्क साफ साफ शब्दों में बताना अच्छा रहता है, बच्चों को कंफ्यूजन क्लियर हो, चाहे ऑनलाइन मोड का हो चाहे ऑफलाइन मोड का, सभी चीजें जो है फैक्ट है ना। प्रदीप जी कॉल, हाँ कॉल करे, बिल्कुल सही बात है। हाँ BARC का कोर्स अवेलेबल बेटा, है ना, है ना, क्यों नहीं है, प्रदीप है बेटा, है ना। BARC का कोर्स स्पेशल उसी का चल रहा है अभी, डे नंबर दो और दूसरे नंबर की क्लास चल रही है, बिल्कुल बेसिक से हाई लेवल तक, बिल्कुल यहाँ पर एक एक चीज। चलो ये नोटेड कर लिया बेटा आपने, चलिए हम आगे बात करेंगे, ठीक है। अच्छा इसमें मैंने आपको अणु बताया, परमाणु बताया, अब क्या है परमाणु का सिद्धांत। परमाणु सिद्धांत किसने दिया? जॉन डाल्टन, अठारह सौ तीन में, ठीक है। हम्म, लिखिएगा बात को, परमाणु सिद्धांत, परमाणु सिद्धांत किसने दिया, किसने दिया? जॉन डाल्टन ने। किसने दिया? हाँ, खोजकर्ता कौन है इसकी? इसकी जो खोज की है किसकी, किसकी? हम्म, तो खोज किसने की बोलो? इसका जनक कौन है? जनक, जनक जानते हो? हाँ जनक, जिस पितामह, क्या बोलते हैं इसको? हाँ जनक का मतलब होता पितामह। क्या होता? ये कौन है इसका? परमाणु सिद्धांत का जनक कौन है? जॉन डाल्टन। कौन है? जॉन, बोलो जॉन डाल्टन। जॉन डाल्टन ने ये जो है परमाणु सिद्धांत दिया अठारह सौ तीन ईस्वी।
क्या कहा इस सिद्धांत में इन्होंने कि परमाणु अविभाज्य क्या है? हम्म ठीक है, बात समझना, कोशिश करना एक एक चीज को समझने की। इन्होंने जो कहा उसको भी ध्यान से देखिए। जॉन डाल्टन के अनुसार परमाणु अविभाज्य है। किसके अनुसार? जॉन डाल्टन के अनुसार, के अनुसार क्या है? परमाणु क्या है? अविभाज्य है। परमाणु अविभाज्य है। जॉन डाल्टन के अनुसार परमाणु क्या है? समझ गए? मतलब इसको भाजक नहीं किया जा सकता, तोड़ा नहीं जा सकता, तोड़ा नहीं जा सकता, टुकड़ों में नहीं किया जा सकता। परमाणु क्या है? अविभाज्य है। परमाणु क्या? अविभाज्य, मतलब भाजक नहीं है, ये अविभाज्य है। इसका मतलब ये जो है अविभाज्य है। तो जॉन डाल्टन के अनुसार परमाणु अविभाजक। अब इस सिद्धांत का जो है खंडन कर दिया किसने? रदरफोर्ड और नील्स बोर नामक वैज्ञानिक है, उसने कहा कि नहीं ये गलत बोल रहे हो आप। प्रैक्टिकल किया इसने, इसने पाया तो उसने कहा नहीं नहीं परमाणु भाजक है, इसमें नाभिक पाई जाती है और नाभिक में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पाए जाते हैं और उसके इलेक्ट्रॉन चारों ओर चक्कर लगाते हैं। ये बात किसने कही? तो रदरफोर्ड के इस सिद्धांत का जो खंडन है, क्या इस सिद्धांत का जो खंडन है वो खंडन किसने किया? तो खंडन करता, खंडन खंडन करता। तो सिद्ध सिद्धांत का खंडन किसने किया? नील्स। किसने? रदरफोर्ड और नील्स बोर। किसने? रदरफोर्ड। रदरफोर्ड ने तो नाभिक की, नाभिक की खोज की है ना। हाँ, रदरफोर्ड एवं नील्स बोहर ने क्या कहा कि नहीं नहीं आप जो गलत बता रहे हो ये शब्द नहीं चलेगा। नील्स बोहर ने क्या किया? इसका खंडन किया और यह कहा कि परमाणु भाजक है। क्या है? परमाणु भाजक है, अविभाज्य नहीं है, भाजक है। क्या है? हाँ, परमाणु में नाभिक पाई जाती है, नाभिक में क्या पाया जाता है? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पाया जाता है। तो इसके ना इनका खंडन, खंडन करके क्या कहा है ना, हाँ तो खंडन करना, खंडन करता ने क्या कहा कि परमाणु क्या है? परमाणु है ना, हाँ इनके अनुसार क्या, इनके अनुसार क्या है? अनुसार परमाणु। देखो एक एक चीज को, शब्दों को जो मैं लिखता हूँ ना, ध्यान रखा करो, क्योंकि प्रत्येक लाइन आपको जो है ऐसे देगी एक क्वेश्चन देगी। क्या देगी? एक क्वेश्चन देगी, एक बल्कि क्या दो क्वेश्चन देगी। जैसे इसी लाइन को देख लो तो इसमें डोन डोल्टन भी आ गया, अठारह तीन भी आ गया। इसी लाइन में अविभाज्य देखो मैंने अलग कर से लिख दिया, क्यों लिखा? शौक था मुझे नहीं है, क्यों? क्योंकि लिपस्टिक की जगह अगर लिपस्टिक लगाऊंगा, नेल पॉलिश की जगह नेल पॉलिश लगाऊंगा तो सुंदरता बढ़ी जाएगी नहीं यार, नहीं समझे? महिलाएं लड़कियां सुंदर क्यों लगती है? हाँ यार क्या जा रही है यार, मजा आ गया भाई, तो जा रही है तो क्यों क्यों बोलते हो वाह यार क्या है, ऐसा क्यों बोलते हो आप मन ही मन में, या फिर एक दूसरे से क्या ऐसा क्यों? क्योंकि नीचे से ऊपर तक एक्यूरेट जहां मेकअप होना चाहिए वहां है। आंखों में कजरा, साड़ी या जो भी चीज पहनते हैं तो लगता है वाह यार क्या गजब साड़ी है, भाई मेहनत की है रजिस्टर बनाने की। किसकी? तो रजिस्टर, इस रजिस्टर को ऐसे बनाओ कि गलती से कोई देख लेना तो पूछे यार ये कहाँ से लिखा तूने मुझे बता, कोई jugal sir क्या, तो वो भी दौड़ा दौड़ा चला है, तो तुम्हारा फायदा तो हो मेरा भी हो, इसलिए मैं प्यार से लिखाता हूँ प्रत्यक्ष, जल्दीबाजी नहीं करता मैं, ठीक है। जितना मैटर मुझे पता सब हो जाएगा तीन महीने में चार महीने में मैटर, कोई दिक्कत नहीं, कोई आग लगनी पड़ी है, ठीक है। और फिर जरूरत पड़ेगी तो टाइम बढ़ा देंगे, एक की जगह दो घंटा कर देंगे, क्या फर्क पड़ा, दो की जगह तीन कर देंगे, ऐसी कोई जरूरत ही पड़ी तो। लेकिन तब तक तो क्यों जल्दीबाजी करें, फुर्सत से आराम से सुव्यवस्थित तरीके से पढ़ते जाना, कोई कभी कोई एग्जाम की डेट तो आई नहीं है, ठीक है ना। हाँ आइए, हाँ इसके अनुसार क्या परमाणु, इसके अनुसार परमाणु भाजक है, क्या है, क्या है? हम्म, इन्होंने बोल दिया कि नहीं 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 आप तो गलत बोल रहे हो, हम आपकी बात को नहीं मानेंगे। क्या है इनके अनुसार परमाणु क्या है, भाजक। अब परमाणु जब भाजक है, क्या है परमाणु जब भाजक है, देखिए इनके अनुसार परमाणु क्या है, बोलो भाजक है। और इन्होंने कहा है, क्या कहा कि नील्स बोर ने कहा कि परमाणु की नाभिक में क्या प्रोटॉन और न्यूट्रॉन पाए जाते हैं, इलेक्ट्रॉन चारों ओर चक्कर। अर्थात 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 में जवाब कहा, जवाब में भी दिया अर्थात परमाणु की नाभिक में क्या, परमाणु की नाभिक में, नाभिक में प्रोटॉन
प्रोटॉन और प्रोटॉन न्यूट्रॉन
व न्यूट्रॉन क्या पाए जाते हैं, पाए जाते हैं। जबकि, जबकि बोलो, अरे वाह अरे वाह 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 मेरे शेरो वाह, जबकि इलेक्ट्रॉन
इलेक्ट्रॉन कक्षाओं में
हाँ कक्षाओं में, कक्षाओं में बोलो चक्कर लगाते हैं, है ना, लगा रहे हैं ना कक्षाओं में चक्कर, क्या कक्षाओं में चक्कर। आओ बच्चों तुम्हें दिखाते झांकी परमाणु सिद्धांत की। किसकी? देखो एक एक चीज को धागे में पिरोना बिल्कुल बेसिक से, एक एक by one by one back to back class चल रही है, यूनिक भाई मर जाए जो जहां सिस्टम को जहां होना चाहिए वहीं रहे। ओके आओ दोस्तों अब बात करते हैं परमाणु चक्कर लगाते हैं, तो इसका मतलब ये तो हो गया कि नाभिक हो गया। अब यहाँ पर हम देखिएगा बात करते हैं परमाणु सिद्धांत, ये तो इसने दे दिया किसने, है ना, नील्स बोहर ने, रदरफोर्ड ने, इन्होंने दे दिया इसने, और इसके बाद खंडन कर दिया इन दोनों ने। अब यहाँ पर क्या होता है कि आ जाती है नाभिक, क्या आ जाती है, क्या आ जाती है नाभिक।
ठीक है। अब नाभिक की जो कंडीशंस बात बोलते हैं तो नाभिक जो होती है इसकी क्या कंडीशंस रहेगी, ठीक है, हाँ ना, हाँ तो दो चीजें हैं, ठीक है। तो यहाँ हम बात कर रहे हैं नाभिक की, किसकी? नाभिक की। पहुंचे ना नाभिक पर, है ना, क्योंकि सिस्टम से पहुंचे हम लोग, किससे पहुंचे? सिस्टम से। आइए नाभिक को बोलते हैं न्यूक्लियस, क्या बोलते हैं?
न्यूक्लियस।
हाँ, ये है हमारी नाभिक, और इसी नाभिक का आज हम चर्चा में हैं। देखिएगा ये नाभिक क्या कहती है, सबसे पहला इसकी परिभाषा से पहले एक चीज आएगी, पता है इसकी परिभाषा से पहले क्या आएगी? इसकी खोज। क्या आएगी? खोज। अब आपको गुरुजी वो क्या, वो तो ये है कि खोज है तो खोज किसने की ये लिखना पड़ेगा हमें सबसे पहले, है ना, क्या लिखना पड़ेगा? खोज। आओ बच्चों तुम्हें दिखाते हैं इसकी खोज कौन से महापुरुष ने की है जिसका हम बात करते हैं। तो आप बताइए नाभिक की खोज किसने की? रदरफोर्ड ने। किसने की, है ना। अच्छा, नाभिक की खोज पर से देखो मैं लेकर आऊंगा, इससे पहले एक और चीज बता दूं, इसमें प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और क्या पाए जाते हैं? न्यूट्रॉन पाए जाते हैं, पाए जाते हैं। अभी लिखा है मैंने, क्या लिखा है देखो यहाँ देखो, इसमें क्या पाए जाते हैं? इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं, प्रोटॉन न्यूट्रॉन पाए जाते हैं। तो इनके बारे में, इन दोनों तीनों के बारे में एक शब्द में थोड़ा सा लिखा देता हूँ, ठीक है, चलेगा, है ना। अब क्या लिखा हूँ, देखिए एक ट्रिक्स, ट्रिक्स मैंने क्या बोला था, टेक्निकल को पढ़िएगा ट्रिक्स के साथ। क्या लिखाया देखना यहाँ पर ध्यान से देखो, इस चीज को मैंने लिखाया है तो इसका कोई तो मतलब होगा। आ, टेक्निकल अब ट्रिक्स के साथ, मतलब अब ट्रिक्स पढ़ लेते हैं। क्या पढ़ लेते हैं? ट्रिक्स। इसको कैसे याद रखें जिससे हमें रटना ना पड़े, क्या ना पड़े, रटना ना पड़े, सिर्फ समझे और कंसेप्ट क्लियर हो जाए एकदम, ठीक है, डन। हाँ फिर मित्रों ध्यान से देखना। अच्छा देखिए हम बात करते हैं ट्रिक्स के साथ। आओ बच्चों तुम्हें दिखाते हैं, ये लीजिएगा शानदार वाले ट्रिक्स। हम्म, अब इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की खोज ट्रिक्स क्या, देखना बात को, प्रोटॉन ध्यान ध्यान रखना, इलेक्ट्रॉन समझना बात को, इलेक्ट्रॉन आना, प्रोटॉन, प्रोटॉन एवं एवं न्यूट्रॉन की, न्यूट्रॉन की खोज करता ट्रिक्स, खोज करता ट्रिक्स। अब आपको गुरुजी वो क्या खोज करता तो खोज करता ही रहेगा, और उनकी भी एक ट्रिक्स होगी तो वो क्या होगा, तो इस पर भी ध्यान दे लेते हैं, आज दे लेते हैं। आओ बच्चों तुम्हें दिखाते हैं इसी ट्रिक्स को एक ही बार में। तो सबसे पहले हम लिख लेते हैं यहाँ एक ट्रिक्स, क्या लिखेंगे? ओके, तो यहाँ पर ट्रिक्स में क्या लिखेंगे, आओ बच्चों यहाँ पर देखिए ध्यान से देखना एक एक चीज है ना। यहाँ लिखेंगे ईंट, क्या लिखेंगे? ईंट, क्या लिखेंगे? ईंट। यहाँ लिखेंगे पग, क्या? ईंट पग। और यहाँ लिखेंगे नाच, क्या लिखेंगे? नाच। चलिए इसको समझ लेते हैं, अब टेक्निकल पढ़ेंगे ट्रिक्स के साथ। ओके आइए, ई से हमारा पहला अक्षर है, ट दूसरा अक्षर है कि नहीं, तो यहाँ पर हम क्या लेते हैं, पहले ई, क्या ले लेते हैं? ई। ई से बन जाता हमारा बोलो। इलेक्ट्रॉन। क्या बनेगा इसे? हाँ अब बात आती है किसकी? खोज की। किसकी आती है? खोज, ठीक है। तो खोज किसने की? यहाँ पर देखिएगा, ट, खोज किसने की? ट, ट से क्या बनता है? टॉमसन। क्या बनता है? टॉमसन। क्या बनेगा, है ना। हम अंग्रेजी में तो यहाँ पर ये लिखते हैं, कई जगह थॉमसन भी दिखाई देता, थॉमसन, ठीक है। तो क्या है, बात एक ही है, इंग्लिश में एक आता थॉमसन, क्या था? टी एच आता, ठीक है। तो इसलिए आपको दोनों ही ध्यान रखना। तो बन गई ना ट्रिक्स, ई से इलेक्ट्रॉन, खोज किसने की? ट, ट, देखो ई ट, है ना, याद रख लेगा। अरे यार हाँ, ट, ट से टॉमसन, है ना।
बिल्कुल सर।
तो रटने की झंझट ना बाबा, रटोगे कब तक, कैसे रटोगे, है ना। तो ये चीज दिमाग से निकाल दो, हम तो बात ही कर रहे हैं। तो ईट, ईट से हमारा एक पहली लाइन क्लियर होगी। अच्छा दूसरी गुरुजी ये भी बता दो आप तो, तो भाई प, प पहले आ गया और ग बाद में आया, तो प तो मैं पहले लूंगा, चलेगा, हम्म, है ना। प से क्या बनेगा बोलो, अरे आपको पता चल गया अब तो, चल गया ना। प से क्या बनेगा? प्रोटॉन। और इसकी खोज किसने की ये भी हमें देखना पड़ेगा। तो गुरुजी खोज में हमारे पास ग आ रहा, ग से मतलब हमारे पास क्या बनेगा? गोल्ड स्टीन। क्या बनेगा? गोल्ड स्टीन। बन गया ना, बन गया, बन गया, अरे बन गया ना, बना ट्रिक्स बन गई ना, है ना। तो आपसे पूछा जा सकता है कि प्रोटॉन की खोज किसने की? गोल्ड स्टीन ने। वाह भाई वाह, मौज कर दिया आपने तो, है ना। हाँ मेरी लाज रख लोगे तुम। फिर क्या आया हमारे पास में? ना। फिर क्या आएगा? च, ठीक है। तो ना से क्या बनेगा बोलो प्यारे मित्रों, ना से क्या बनेगा? हम्म, ना से बनेगा न्यूट्रॉन। क्या बनेगा? न्यूट्रॉन। ना से बनेगा न्यूट्रॉन। और न्यूट्रॉन की अगर हम बात करते हैं तो इसकी जो खोज की है वो किसने की, इस पर भी बातचीत कर लेते हैं। बोलो किसने? हैं? च, च आएगा तो च से क्या बनेगा? चेडविक। क्या बनेगा? चेडविक। ओके, किसने खोज की? चेडविक ने। तो बोलो एक ही ट्रिक्स में तीनों याद हुए कि नहीं हुए? तो ये ट्रिक्स अब आपकी आसान हुई कि नहीं हुई? बार बार रटने की जरूरत पड़ेगी क्या?
नहीं।
पड़ेगी क्या?
नहीं।
बोलो मेरे लाल।
नहीं पड़ेगी।
हाँ कर दिया ना कमाल, यही तो बात है। चलो अच्छी बात है। तो ये चीज मैंने यहाँ पर देखो किसके बाद डाली, किसके बाद डाली कि नाभिक में प्रोटॉन न्यूट्रॉन पाए जाते हैं जबकि इलेक्ट्रॉन्स के चारों ओर चक्कर लगाते हैं। तो इसकी खोज किसने की, ये मैंने एक ही बार में एक ही साथ में आपको परोस दिया। लो भाई लो। अब हम आगे पढ़ना चाहेंगे, अब हम आगे पढ़ना चाहेंगे नाभिक क्या है, हाँ किसको पढ़ेंगे? नाभिक। नाभिक क्या होती है इसके बारे में सबसे पहले हम यहाँ पर खोज लिखेंगे। क्या लिखेंगे? खोज। और उसके बाद हम बैक टू बैक चलते हुए चले जाएंगे, जिससे हमें किसी प्रकार की समस्या का सामना न करना पड़े। देखो मैं ये आपको तीर का निशान क्यों लगाता हूँ, देखो ध्यान से, समझ रहे हो बात को, है ना, इसको ध्यान से देखो, है ना। आप जरूरी नहीं ऐसे भी लगा सकते हो, आप जरूरी नहीं ऐसे भी लगा सकते हो, आप जरूरी नहीं एक दो तीन भी लिख सकते हो, ठीक है, आपके ऊपर। आप जरूरी नहीं ऐसे भी लगा सकते हो, आप जरूरी नहीं ऐसे भी लगा सकते हो, अपना अपना तरीका है, मेरा अपना तरीका।
समझ लिखने का, लिखाने का, लिखने का, लिखाने का, जिससे आपको हाईलाइटिंग रहेगी। ये देखिए सामने क्या, ये बात आपके दिमाग में क्लियर कौन दे। तो इसकी क्या आएगी अगली परी, क्या आएगी परी, परिभाषा। अब परिभाषा की हम बात करते हैं तो कौन सी परिभाषा कैसे बनेगी, ठीक है। आओ सबसे पहले खोज पर, तो खोज किसने की, नाभिक की, रदरफोर्ड ने। वाह भैया वाह, क्या बात आंसर दे रहे हो यार, मौज आ गया। हाँ, ऐसे में तो पार पड़ जाएगी अपने, क्या पड़ जाएगी, ऐसे में पार पड़ जाएगी। तो प्यारे दोस्तों ये क्या आया, रदरफोर्ड, क्या आया। अब परिभाषिका नाभिक, नाभिक की बात करें, परमाणुओं का सघन केंद्रीय भाग, परमाणुओं का सघन केंद्रीय भाग नाभिक कहलाता है, सिंपल सा। तो परमाणुओं का, सुनना बात को, परमाणुओं का क्या, परमाणुओं का का सघन, सघन केंद्रीय भाग, क्या, सघन केंद्रीय भाग क्या कहलाता है, नाभिक कहलाता है। परमाणुओं का सघन केंद्रीय भाग। बाद में उतारते हो तो आपको पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि सर ये क्या लिखा हुआ, पढ़ती है क्या नहीं ना, साफ साफ दिखता ना। कभी कभार क्लास में ऐसा होता है ना, समझ में नहीं आता तो हम दो टीचर से पूछते गुरुजी ये क्या लिखा हुआ, वो जितना जरूरत यहाँ नहीं पढ़ने देता मैं, ना तो पाटनी जी पढ़ने देते, ना मैं पढ़ने देता, ना कोई टीचर पढ़ने देता। पढ़ने देता क्या, बराबर सब साथ ही साथ हो जाता है।
नहीं सर।
तो ये चीजें थोड़ी सी होती है, जबकि क्लासों में ऐसा देखने को कम मिलता है आपको, ठीक है, है ना, क्योंकि एक सिस्टम है, एक सिस्टम है और एक उसी सिस्टम को हम लोग फॉलो कर रहे हैं। चलो आइए दोस्तों, तो परमाणुओं का सघन केंद्रीय भाग हमारी क्या कहलाई, नाभिक। चलो परिभाषा होगी। अब नाभिक में पाए जाते हैं प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, लेकिन उससे पहले इसका कोई ना कोई तो आकार होगा रे, नाभिक का आकार, बोलो नाभिक का आकार। ओके, तो आकार में बहुत सारा आकार है इसका, तो बताओ क्या हो सकता है, दस की पावर माइनस के पंद्रह,
दस की पावर में
पंद्रह आकार क्या पंद्रह, है ना, ये बात आपको ध्यान रखनी पड़ेगी। इसी प्रकार से यह इसको बोल सकते हैं एक फर्मी, क्या बोल सकते हैं, एक फर्मी, या इसी को बोलते हैं एक फेमटो, क्या बोलते हैं, फेमटो। तो किसी प्रकार का कोई भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो आप बिल्कुल क्लियर करोगे। देखना, बात को समझना, क्लियर करते जाना। नाभिक का क्या है आकार, किसका आकार, नाभिक का आकार। तो ये, हाँ बोलो बेटा, एम, हाँ मीटर, मीटर, एम का मतलब मीटर बेटा, क्या है, मीटर। आपको ये बात समझ में आई कि नहीं आई? तो नाभिक, अब नाभिक में क्या पाया जाता है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। तो मूल कण, नाभिक के मूल कण, ठीक है, नाभिक के अंदर, अंदर अंदर जो पाए जाते हैं, अंदर का, ठीक है, अंदर तो क्या पाए जाते हैं, एक तो प्रोटॉन और दूसरा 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 न्यूट्रॉन, ठीक है, है ना, हाँ न्यूट्रॉन। अब आपसे कोई पूछ ले कि चक्कर कौन लगाता है, है ना, तो आपसे पूछ ले कोई चक्कर कौन लगाता है, तो चक्कर की अगर बात पूछे किसकी, चक्कर की, तो क्या कौन लगाता है चक्कर? इलेक्ट्रॉन, है ना। चक्कर किस में लगाएगा इलेक्ट्रॉन चक्कर? कक्षाओं में, कौन सी? ऑर्बिट्स में, ठीक है। तो कक्षाओं में जो चक्कर लगाता है वो कौन लगाता है, कौन लगाता है? इलेक्ट्रॉन, है ना। अगर आपके यहाँ पर देखो एक परिभाषा आई थी जिसमें कहा गया कि परमाणुओं का सघन केंद्रीय भाग क्या कहलाता, नाभिक कहलाता। तो आपसे वो भी पूछा जा सकता है, एक जो बिंदु आपके सामने आ रहा है कि परमाणु की खोज किसने की, नहीं सॉरी, परमाणु की जो है आकार क्या है, तो परमाणु का आकार क्या, परमाणु आकार, ठीक है। परमाणु आकार की अगर बात करते हैं तो ये हमारे पास आता है 10 की पावर माइनस के 10 मीटर। अब एक क्वेश्चन बन जाता है इनसे, देखिएगा इस पर भी हम बातचीत करते हैं। तो आज का सितारा, जिसमें आप जो भी बताओगे आपका नाम लिखा जाएगा। क्या आज के सितारे में लिखा दो, लिखा दूं आज का, आज का सितारा, आप जो भी यहाँ पर बताओगे तो उनको जो है आज यहाँ इसमें नाम लिखा जाएगा, जिसमें पीडीएफ में उसका नाम अमर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? पीडीएफ में उसका नाम अमर हो जाएगा। अब सितारे में तो सितारा चलना ही चाहिए, चलना चाहिए नहीं चलना चाहिए? ये सितारा आज का, आज का सितारा हमारा क्वेश्चन है और इसमें आपको बताना है, बताओगे क्या क्वेश्चन को बताइए। तो देखिए ध्यान से देखना, बहुत ही बढ़िया है ये। और ये जो क्वेश्चन है हमारा पिछली बार एएलपी में आया था, किसमें आया था? एएलपी 2019 में पूछा गया था क्वेश्चन, और वही चीज में आपको 18 की भर्ती वाले में ये क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है, याद रखिएगा। तो इसमें मैं आपको बताता हूँ कि आज का जो सितारा क्वेश्चन है वो क्या है, किस प्रकार से कैसे है, इस पर ध्यान दीजिएगा। तो सबसे पहले सितारे में लिखिएगा, ठीक है ना, है ना, परमाणु का आकार निर्दिष्ट है, निर्दिष्ट है। लो जी, आपको पहला ऑप्शन देना है। मुझे पता है आप सबसे पहले बताने के लिए एकाग्र हो, लेकिन थोड़ा सा ध्यान से देखिएगा क्योंकि वह पेपर में आया क्वेश्चन है क्या, इसलिए क्वेश्चन नहीं, क्वेश्चन में क्या है, बहुत सारी दम है, क्या है, बहुत सारी दम है, ये चीज आपको यहाँ पर देखना होगा। चलो हम बात करते हैं, तो इसमें देखिएगा एक तो क्या है, एक नैनो, एक नैनो, दूसरा है एक माइक्रो, एक फर्मी, एक एंगस्ट्रम। बोलो आंसर बोलो। हाँ एंगस्ट्रम पक्का पक्का?
D
क्या नाम आपका? हाँ दौलत राम।
Daulat
वाह भैया दौलत राम मौज कर दी तुमने तो। दौलत राम, दौलत राम, देख लेना भैया स्पेलिंग चेक कर लेना, मुझे पता नहीं। ओहो गलत आ गया भैया, मुझे तो लग रहा गलत है, आपको लग रहा सही है क्या? है ना? हाँ चलो, पर ये क्या फॉन्ट है, कोई बात नहीं, फिर भी मैं कोशिश करूंगा कि आपका बढ़िया नाम लिखूं। बोलो दो,
D O
अरे यार फिर गलत आएगा। बोलो D O U L A T R A M.
D O L
अब सही है क्या? सही है क्या
गलत हो गया।
यार? इसका तो फिर मैं कुछ नहीं कर सकता यार, ये तो फोन ही गलत पकड़ रहा। अपन तो ऐसा करते हैं सादा लिख देते हैं। हाँ, हाँ अब बोलो D O U L A T R A M.
L A T Ram.
बोलो कोई दिक्कत? बोल दौलत राम, दिल दे दूं? अरे दिल दे दूं तुम्हें? लो भैया कैसा लग रहा? अच्छा ना? तो पूरा बताना दौलत राम मुझे, अधूरा ज्ञान मत बताना। तुमने बता तो दिया लेकिन पिक्चर अभी बाकी है। बताओ एक नैनो में कितना होता है? ऑप्शन ये भी आ सकता था, ऑप्शन ये आई जरूरी नहीं, एक नैनो में कितना होता है? नो, नैनो का मतलब नो, नैनो की मत सुनना भाई, नैनो ठग लेंगे, है ना। दूसरा यहाँ पर क्या है, दस की पावर माइनस के कितने, दस की पावर माइनस के माइक्रो ना, माइक्रो में माइनस के छह आते हैं बेटा, कितने आते हैं? हाँ मीटर। और अगला आता है दस की पावर माइनस के, बोलो फर्मी में पंद्रह अभी तो लिखाया था, और यहाँ एंगस्ट्रम में कितना आता है, दस की पावर माइनस के दस मीटर है। तो प्यारे दोस्तों ऑप्शन ये भी आ सकते हैं, लेकिन ऑप्शन कौन से आया अपने पास में, यहाँ, ये आपको ध्यान रखना। तो आंसर आपका क्लियर है और दौलत राम आज का विजेता है। तो हमारी क्लास का स्टार कौन है? दौलत राम। होने वालों का इसी प्रकार से नाम लिखूंगा, अगर आप आंसर सही सही दोगे तो बिल्कुल आपका ध्यान रखा जाएगा। आज के लिए इतना ही सही, मिलते रहेंगे रोजाना लाइव इसी सेशन में, आपसे मुलाकात होती रहेगी हमारा डेली डेली इसी प्रकार से। तो आज के लिए मुझे विराम दीजिएगा, शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। लिखा दो अब आपको, चलो उतारो उतारो, क्या उतारोगे? हम्म? अरे मैं भूल ही गया, उतारो क्या? अब उतारो उतारो, इसमें भी क्या उतारोगे? अब उतारो, सही है।